Hello learners, so this is Ashish Kumar and I hope you all are doing good. Students, आज हम देखने वाले हैं कि हम अपनी इस एंड्रॉयड मशीन को कैसे एक हैकिंग डिवाइस बना सकते हैं, यानी कुछ ही मिनट्स में हम किस तरीके से काली nethunter को इस एंड्रॉयड डिवाइस में इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसकी मदद से सर हम अपने एंड्रॉयड डिवाइस के जरिए हैकिंग के वो सारे प्रैक्टिकल्स कर पाएंगे जो हम अपने पीसी, हमारे लैपटॉप के जरिए परफॉर्म करते थे। तो स्टूडेंट्स, इस प्रोसेस को करने के लिए हम चलेंगे सबसे पहले हमारे ब्राउजर पे। हमें एक टूल की यहाँ पे जरूरत है जिसका नाम टर्मक्स है। एक चीज़ आप सभी को रिकमेंड करूंगा कि जो टर्मक्स ऐप है आप इसे प्ले स्टोर से इंस्टॉल ना करें, बिकॉज हो सकता है वहाँ उसका अपडेटेड वर्जन ना हो या अपडेटेड रिपोजिटरीज ना हो, जिसकी वजह से आपको अपडेट अपग्रेड में इश्यूज क्रिएट हो सकते हैं। तो फिलहाल हम टर्मक्स लिख के एंटर प्रेस करेंगे और सर जो हमारे पास यहाँ पे सेकंड यूआरएल आया है एफ ड्रॉइड का, एंड इस वेबसाइट के जरिए हम अपने टर्मक्स को इंस्टॉल करेंगे। स्क्रॉल डाउन करेंगे, आपके सामने यहाँ पे एक ब्लू कलर का ये बटन भी आएगा जहाँ पे डाउनलोड एफ ड्रॉइड लिखा है। आपको इस पर क्लिक नहीं करना है बिकॉज सर ये एक तरीके से दूसरा प्ले स्टोर है जो हमें मल्टीपल सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने में मदद करेगा, बट फिलहाल ये रिक्वायर्ड नहीं है। हम और स्क्रॉल डाउन करेंगे सर यहाँ पे और हमारे पास एक ऑप्शन विजिबल है which is download A P K ninety seven M I B. तो हम इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और हमारी जो फाइल का डाउनलोड प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगा। डाउनलोड अगेन का ऑप्शन मुझे शो कर रहा है बिकॉज फाइल मेरे पास ऑलरेडी डाउनलोडेड थी, बट फिर भी हम एक बार फिर से न्यू फाइल डाउनलोड कर रहे हैं ताकि लेटेस्ट रिपोजिटरीज के साथ हमारे पास लेटेस्ट वर्जन भी आए। सो डाउनलोड प्रोसेस के कंप्लीट होते ही हमें इसके इंस्टॉलेशन की तरफ जाना है, तो हम ओपन बटन पे क्लिक करेंगे और इंस्टॉल बटन पे क्लिक करेंगे। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे सर हमारा इंस्टॉलेशन सक्सेसफुली हो चुका है। हम ओपन बटन पे क्लिक करके अपने टूल को स्टार्ट करेंगे। सर यहाँ पे हमसे नोटिफिकेशन की परमिशन मांग रहा है, वो हम अलाउ कर देते हैं और साथ ही साथ ताकि हमारे आगे के ऑपरेशन जो है वो स्मूथली वर्क करे, हम वापस बैक आएंगे, ऐप की सेटिंग्स में जाएंगे, यानी ऐप पे क्लिक करके रखेंगे और ऐप इन्फॉर्मेशन में जाएंगे और वहां से परमिशंस में जाके सर फाइल्स की जो परमिशंस होती है उसे हम अलाउ कर देंगे ताकि हमारा जो टर्मक्स है या हमारे फाइल मैनेजर्स की फाइल्स को एक्सेस कर सके। सो यहाँ पे ये प्रोसेस हो चुका है। अब हम हमारे टर्मक्स को यूज ले सकते हैं अच्छे से, जिसमें हमारे पास एरर्स आने के चांसेस कम हो जाएंगे। अब सर यहाँ पे जब पहली बार आप कोई सॉफ्टवेयर स्टार्ट करते हो, ऑपरेटिंग सिस्टम स्टार्ट करते हो, तो लिनक्स में भी हम एपीटी अपडेट अपग्रेड को रन करते थे। उसी तरीके से हमारे इस टर्मक्स में हम सबसे पहला कमांड रन करेंगे एपीटी अपडेट, जिसका मतलब है कि सर आप अपने प्ले स्टोर को अपडेट कर रहे हैं, उसकी रिपोजिटरीज को अपडेट कर रहे हैं ताकि आपको लेटेस्ट से लेटेस्ट सॉफ्टवेयर मिल सके। फिलहाल ये प्रोसेस हो चुका है। अब हम यहाँ पे कमांड लिखेंगे पीकेजी अपडेट, जिसका मतलब है कि सर आपके सिस्टम में जितने भी पैकेजेस इंस्टॉल है ये उनको अपडेट करेगा, which is equivalent to APT upgrade. फिलहाल ये प्रोसेस में हमसे परमिशन मांग रहे हैं, वाई लिख के एंटर प्रेस कर देंगे। और इस प्रोसेस के कंप्लीट होते ही या फिर इस प्रोसेस के चलते वक्त आपको कई बार कुछ ऑप्शंस पूछे जाएंगे जिसमें बाय डिफॉल्ट एन लिखा होगा। आपके पास कितनी बार भी ऑप्शंस आए आपको केवल एंटर प्रेस करना है। नॉर्मली वो आपके लिए रिकमेंडेड ऑप्शन है तो आपको उससे कुछ इशू क्रिएट नहीं होगा, लेकिन वो ऑप्शंस आना कॉमन है। या आप देख सकते हैं यहाँ पे डिफॉल्ट इक्वल्स टू एन लिखा हुआ आ रहा है open S S L dot config file के लिए। ऐसी अलग अलग फाइल्स और पैकेजेस के लिए आपको ऑप्शन दिखाया जा सकता है, आपको बस एंटर प्रेस करना है। एंड इस इंस्टॉलेशन के कंप्लीट होने के बाद सर हम इंस्टॉल करेंगे एक सॉफ्टवेयर जो फिलहाल हमारे लिए ज़रूरी है, जिसका नाम है डब्ल्यू गेट। डब्ल्यू गेट का full form students web get है और ये टूल हमारे काम आएगा इंटरनेट की किसी भी रिसोर्स को, किसी भी फाइल को डाउनलोड करने के लिए।
हमें बस wget के आगे एक यूआरएल देना होगा, जो भी हम एड्रेस देंगे, जो भी यूआरएल देंगे, ये उस फाइल को हमारे सिस्टम में डाउनलोड कर देगा। सो, यहाँ पे सर हमारा इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। अब हम कमांड लिखेंगे apt install and wget and इसे परमिशन दे देंगे वाई लिख के। सो, ये टूल जल्दी यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। इसके इंस्टॉल होने के बाद हम एक यूआरएल इसके आगे देंगे जिसके जरिए हम अपने nethunter को इंस्टॉल कर पाएंगे। तो हम यहाँ पे कमांड लिखेंगे wget hyphen capital O student, जिसका मतलब है आउटपुट स्टोर करना। हम जो यहाँ पे यूआरएल देंगे उसके जरिए जो भी आउटपुट स्टोर होगा हम चाहते हैं किसी फाइल में सेव हो जाए ताकि हम उसको इजीली यूज ले सकें। तो हमने फाइल का नाम यहाँ पे कुछ भी दे सकते हैं, वैसे तो फिलहाल इंस्टॉल लिख दिया है और स्पेस देके हम यूआरएल देंगे which is H T T P S colon slash slash O double F S dot E C slash two capital M C E capital Z capital W and small R. ये सर हमारा यूआरएल है, हम लिख के एंटर प्रेस करेंगे तो इसका जो भी डेटा है, जो भी आउटपुट ये दे रहा है वो एक इंस्टॉल नाम की फाइल में स्टोर हो जाएगा। सो, यहाँ पे हम एलएस लिख के देख सकते हैं कि हमारे पास इंस्टॉल नाम की एक फाइल क्रिएट हो चुकी है, लेकिन सर फिलहाल इस फाइल के पास एग्जीक्यूटेबल परमिशन नहीं है। तो हमें इसे एग्जीक्यूटेबल परमिशन देनी होगी, जिसके लिए हम कमांड लिखेंगे C H M O D plus X and file का नाम और एंटर प्रेस करेंगे। और अब अगर हम एलएस लिखते हैं तो हम देख सकते हैं यहाँ पे हमारी इंस्टॉल नाम की जो फाइल थी ग्रीन कलर में शो हो रही है, जिसका मतलब इसके पास अब एग्जीक्यूटेबल परमिशन है। तो सर इसको रन करने के लिए हम कमांड लिखेंगे डॉट स्लैश एंड फाइल का नाम एंड एंटर प्रेस करेंगे तो ये हमें यहाँ पे शो कर रहा है कि सर आप कौन सा nethunter इंस्टॉल करना चाहते हो। फिलहाल हमें फुल चाहिए, ना ही मिनिमल ना ही नैनो, तो हम वन लिख के एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पे हमारा इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। इस प्रोसेस के अंदर अगर आपको कोई भी ऑप्शन शो हो तो बाय डिफॉल्ट आप एंटर ही प्रेस करिएगा तो डिफॉल्ट ऑप्शन सेलेक्ट कर देगा। इस इंस्टॉलेशन के कंप्लीट होने के बाद हमारा nethunter रेडी होगा, हम उसे इजीली यूज ले सकते हैं माइनर कॉन्फ़िगरेशंस के साथ। सो स्टूडेंट्स, यहाँ हमारा इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है और हमें कुछ ऑप्शन शो करे गए हैं जिसके जरिए हमें आइडिया लगेगा कि हम इस nethunter को यूज ले कैसे सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसे यूज लेने के लिए एन एच यूज लेंगे which is equivalent to nethunter. यहाँ पे आपको ऑप्शंस बता रखे हैं nethunter को स्टार्ट करने के, जिसमें आप nethunter भी लिख सकते हो और एन एच भी लिख सकते हैं जो इसी का शॉर्ट फॉर्म है। तो फिलहाल हमने यहाँ पे N H space K E X लिखा है। सर अब के ई एक्स क्या है, तो के ई एक्स इसका एक सर्वर है, यानी एक वी एन सी सर्वर है जिसकी मदद से सर आपके इस कमांड लाइन ऑपरेटिंग सिस्टम को, काली nethunter जो है फिलहाल as a command line operating system मेरे डिवाइस में वर्क कर रहा है, आप इसे वी एन सी के जरिए ग्राफिकली शेयर कर सकते हैं। तो ये जो वी एन सी सर्विस है ये आपका के ई एक्स सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करेगा। यानी आप जब पहली बार N H K E X space P A double S W D लिख के एंटर प्रेस करेंगे तो ये आपको एक ऑप्शन शो करेगा के ई एक्स का पासवर्ड रखने के लिए, या आप कह सकते हैं अपने वी एन सी का पासवर्ड रखने के लिए। फिलहाल हम यहाँ पे पासवर्ड रख देते हैं एडमिन एंड एंटर प्रेस करते हैं। ये बोल रहा है आपके पासवर्ड में मिनिमम सिक्स कैरेक्टर होने चाहिए, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं आशीष एंड एंटर प्रेस करते हैं अगेन आशीष।
एंड एंटर। अभी हमें यहाँ पे एक ऑप्शन दिखा रहा है would you like to enter a view only password, तो हम यहाँ पे एन लिख के एंटर प्रेस करेंगे और हमारा पासवर्ड जो है वो यहाँ पे सक्सेसफुली सेट हो चुका है। तो सर अब हम यहाँ क्या करेंगे, एन एच के ई एक्स लिख के इस वी एन सी सर्विस को चालू करेंगे। जब हम ऐसा करेंगे तो सर ये आपके सिस्टम की किसी पोर्ट को ओपन करेगा और उस पोर्ट पे आपके इस nethunter के कमांड लाइन ऑपरेटिंग सिस्टम को ग्राफिकली शेयर कर देगा। आप देख सकते हैं यहाँ ये बता रहा है कि पोर्ट नंबर 5901 पे इसने वी एन सी सर्विस के जरिए आपके सॉफ्टवेयर को, आपके ऑपरेटिंग सिस्टम को ग्राफिकली शेयर कर दिया है। इसे एक्सेस करने के लिए सर हमें एक क्लाइंट सिस्टम चाहिए जो कि वी एन सी सर्विस को रीड कर सके, इस पोर्ट से बात कर सके। तो उसके लिए सर हम हमारे ब्राउजर पे जाएंगे एंड यहाँ हम लिखेंगे nethunter केक्स और एंटर प्रेस करेंगे तो जो सबसे पहली वेबसाइट हमारे पास आएगी ये बी वी एन सी जो लिखा हुआ है, हम इस पर क्लिक करेंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे। अगेन सर हमारे पास यहाँ पे ब्लू कलर का बटन आ सकता है जो हमें डिफाइन करेगा एफड्रॉइड को स्टोर करने के लिए या स्टोर ऐप को डाउनलोड करने के लिए। हम इसे इग्नोर करेंगे। यहाँ पे हम स्क्रॉल डाउन करेंगे और ज़्यादा तो हमें यहाँ पे डाउनलोड एपीके का ऑप्शन शो हो रहा है जिसके आगे टेन एम आई भी लिखा है। हम इस पर क्लिक करेंगे और हमारी जो nethunter या कैक्स nethunter की फाइल है वो इंस्टॉल हो जाएगी, जिसके जरिए हम वी एन सी सर्विसेज को रीड कर पाएंगे। ओपन पे क्लिक करेंगे, इंस्टॉल करेंगे, अगेन ओपन, परमिशन मांग रहा है, अलाउ कर देंगे। अब हमें यहाँ पे कुछ नहीं करना है सर, बाय डिफॉल्ट इसने यहाँ पे लोकल होस्ट कॉलन 1 लिखा हुआ है, पोर्ट में 5900 लिखा हुआ है, लेकिन सर हमारी जिस पोर्ट पे वी एन सी सर्विस स्टार्ट हुई है वो है 5901। तो हमें यहाँ पे उसे अपडेट करना है। हम यहाँ पे लिख देंगे 5901 और उसके अलावा हम यहाँ पे केवल एक पासवर्ड ऐड करेंगे वी एन सी पासवर्ड के अलावा, और किसी भी कॉन्फ़िगरेशन के साथ हमें कोई भी मैनिपुलेशन यानी कुछ भी चेंज नहीं करना है। हम यहाँ पे लिख देते हैं आशीष एंड कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं कि हम हमारे काली मशीन को यूज़ ले पा रहे हैं या नहीं। फिलहाल सर यहाँ पे एक एरर आ रहा है, कनेक्शन फेल्ड का एरर आ रहा है। हम इसे फिर से ट्राई करेंगे, एक बार कंफर्म कर लेते हैं कि वी एन सी सर्विस कौन सी पोर्ट पे ओपन थी। तो हम यहाँ पे आए, हम यहाँ देख सकते हैं सर किसी रीज़न से ये टूल बंद हो गया था, हम इसे फिर से स्टार्ट करेंगे। अब अगर आपके साथ ऐसा होता है कि आपका टूल एकदम से बंद हो जाए, यानी टर्मक्स बंद हो जाए जिसकी वजह से आप वी एन सी शेयरिंग ना कर पाए, तो आपको यहाँ पे एन एच लिख के एंटर प्रेस करना है और रूट परमिशंस में चले जाना है सूडो एस यू कमांड के जरिए। आपसे पासवर्ड मांगेगा, वहाँ पे आपको काली के एल आई लिख के एंटर प्रेस करना है। बिकॉज स्टूडेंट से पहली बार रूट हो रहा है तो थोड़ा टाइम ले सकता है, आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, थोड़ा पेशेंस यहाँ पे रखना होगा। And one more thing sir, हमारे इस टर्मक्स में कहीं भी अगर हमसे कोई पासवर्ड मांगा जाता है तो वो हमें शो नहीं करता है, जब हम टाइप कर रहे होते हैं तो वो हमें वहाँ पे दिखाता नहीं है। तो इट्स ओके, आप कंफ्यूज मत होना, आप बस लिख के एंटर प्रेस करेंगे तो आपका पासवर्ड जो है वो अप्लाई हो जाएगा। फिलहाल यहाँ पे रूट परमिशन मिल चुकी है, तो हम यहाँ पे फिर से कमांड लिखेंगे के ई एक्स ताकि रूट परमिशन में हमारा कैक्स सर्वर चालू हो। लेकिन हो सकता है हमें फिर से एक पासवर्ड रखने को बोले, बिकॉज रूट यूजर का कैक्स अलग टूल है। तो हम यहाँ पे फिर से लिखेंगे आशीष, एंटर प्रेस करेंगे, again Ashish and enter press करा, यहाँ पे एन लिख के एंटर प्रेस कर देंगे तो सर हमारा पासवर्ड सक्सेसफुली सेट भी हो चुका है और हमारी जो कैक्स सर्विस थी वो स्टार्ट हो चुकी है पोर्ट नंबर 5902 पे। तो अब हमें बस इस पोर्ट पे कनेक्ट करना है, यानी हम हमारे टूल पे जाएंगे और वहाँ पे पोर्ट नंबर 5902 सिलेक्ट कर देंगे और कनेक्ट बटन पे क्लिक करेंगे because password same है। तो आप देख सकते हैं सर हमारे यहाँ पे Kali nethunter successfully install हो चुका है। उम्मीद है आप सभी को प्रोसेस समझ आया होगा कि अब हमारी एक मशीन जो है, हमारा जो एंड्रॉइड डिवाइस है वो एक हैकिंग डिवाइस बन चुका है और इसमें आप हर वो प्रैक्टिकल कर सकते हैं जो आप अपने पीसी और लैपटॉप में परफॉर्म करते थे। अगर आपको वीडियो पसंद आए स्टूडेंट्स तो do like share and subscribe. अगर आप में से कोई भी ethical hacking, penetration testing and bug bounty hunting जैसे एडवांस कोर्सेज में एनरोल होना चाहता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको फॉर्म लिंक मिलेगा जिसे आप फिल करके आज ही अपने फेवरेट कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। Thanks for watching this video.